तो ये देखें कितनी लेयर्स हैं इसकी और कितना ज़बरदस्त सा बना है ये। अस्सलाम वालेकुम, welcome to kitchenwithamna.com। मैं हूं आमना और आप देख रहे हैं kitchen with Amna YouTube channel. तो आज हमारे किचन में बन रहे हैं क्रोसॉन्स, जिसे हम ओवन में भी बनाएंगे और पैन में भी बनाएंगे। और जिस तरीके से मैं आपको बनाना सिखाऊंगी, अगर आपने वो सीख लिया तो समझे आप अपने घर में क्रोसॉन्स आराम से बना सकते हैं। तो बहुत ही ईजी तरीके से मैं आपको बनाना सिखाऊंगी, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखें। क्रोसॉन्स की डो बनाने के लिए हमें जो चीज़ें चाहिए, 4 कप मैदा, 2 tablespoon butter, 2 tablespoon powder चीनी, नमक लेंगे हम हाफ टी स्पून, ड्राई ईस्ट लेंगे हम 1 टेबलस्पून और दूध लेंगे नीम गर्म हस्बे ज़रूरत। मैदे में डालेंगे पाउडर चीनी, ड्राई ईस्ट, नमक, मिक्स कर लेंगे इन्हें। अच्छे से मिक्स हो गया। अब सेंटर में जगह बना लेंगे और इसमें नीम गर्म दूध ऐड कर देंगे और थोड़ा थोड़ा मैदा डाल के इसे गूंद लेंगे। इस तरह करके मिक्स करते जाएंगे। इसे हस्बे ज़रूरत नीम गर्म दूध से हम गूंद लेंगे, थोड़ा थोड़ा डालेंगे और गूंदते जाएंगे। इसकी डो हमने वैसे ही रखनी है जैसे हम पिज़्ज़ा डो गूंदते हैं। सॉफ्ट ही गूंदनी है, क्योंकि जिस चीज़ में ईस्ट होता है उसे हम सॉफ्ट गूंदते हैं। तो ये सारा हमने इसमें दूध ऐड कर दिया, ये सॉफ्ट हो गई। अब इसमें हम ऐड करेंगे बटर और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारा बटर आपने अच्छे से डो में मिक्स कर लेना है। अब इसे अच्छे से हम गूंद लेंगे 10 मिनट के लिए। अच्छे से आपने गूंदना है कि ये चिपकना बंद हो जाए। तो ये देखें डो हमने अच्छे से गूंद ली है। अब इसे हम अच्छी तरह से कवर करके रख देंगे 1 घंटे के लिए। तो मैंने इसे प्लास्टिक रैप से कवर किया, आप किसी कपड़े से भी कवर कर सकते हैं। तो इसे रख देंगे 1 घंटे के लिए। डो हमारी राइस हो चुकी है, अब इसे निकालेंगे।
पंच करेंगे, उसको निकाल लेंगे, डस्ट कर लेंगे मैदा, इसे रोल करेंगे हम। तो ये हमने बड़ा सा रोल कर लिया। अब इसके हम छोटे छोटे से पेड़े बनाएंगे। तो साइज के मुताबिक काट लेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, 15 हमने इसके पेड़े बनाने हैं। तो इसका मतलब 15 लेयर्स बनेंगी। तो इसके अब हम पेड़े बनाएंगे, रोल कर लेंगे इसे इस तरह करके इसके बना के रखते जाएंगे। इसी तरह सारे बना लेंगे। सारे पेड़े हमने बना लिए। अब एक एक पेड़े को हम बेलते जाएंगे और रखते जाएंगे। इन सब को हम बेल लेंगे। तो पहले एक उसको पकड़ेंगे और इनको हम साइड पे कर देंगे। मैदा डस्ट करेंगे, प्रेस करेंगे, एक रोटी की तरह इसे बेल लेंगे। बेलन को भी मैदा लगा लेंगे। तो ये हमने बेल लिया। इसी तरह सारे बेल लेंगे। इसे हम साइड पे रख देंगे और दूसरा बेल लेंगे। तो इसको भी बेल लिया, इसे भी हम साइड पे रख देंगे। इसी तरह सारे बेल लेंगे। मैदा डस्ट करेंगे और बेलते जाएंगे। सारी रोटियों को हमने बेल के रख लिया और हमें बटर चाहिए 200 ग्राम सॉफ्ट बटर। तो सॉफ्ट बटर हमने 200 ग्राम ले लिया। अब एक हम प्लेट ले लेंगे या एक ट्रे ले लें। तो मैंने यहाँ पे एक बेकिंग ट्रे ले ली, आप कोई भी ट्रे ले सकते हैं या प्लेट ले सकते हैं। तो इस पे हम एक बेली हुई रोटी रखेंगे। तो इसको हम यहाँ पे रख देंगे और इस पे हम बटर लगाएंगे। चाहे तो हाथ से भी लगा सकते हैं। मेल्टेड बटर होना चाहिए थोड़ा सा। फ्रिज से निकाल लें और रख दें थोड़ी देर के लिए, तो मेल्ट हो जाएगा। तो सारा बटर हमने लगा दिया। अब इसके ऊपर हम दूसरी रोटी रखेंगे, फिर से बटर लगाएंगे। इसी तरह हम रखते जाएंगे और लगाते जाएंगे। तो सबके ऊपर बटर लगा दिया और एक दूसरे के ऊपर रखती गई मैं। और लास्ट पे हम बटर नहीं लगाएंगे। तो ये लास्ट वाली रोटी इसके ऊपर रख देंगे और इसे इस तरह से कवर करेंगे।
अब इसे कवर कर देंगे। तो मैं इसे प्लास्टिक रैप से कवर कर रही हूँ, आप किसी भी बर्तन से कवर कर सकते हैं, किसी भी रूमाल से कवर कर लें। और अब इसे हम फ्रिज में रख देंगे 1 घंटे के लिए, ऊपर वाले हिस्से में नहीं, नीचे वाले हिस्से में। और ये जो बटर बच गया, ये तकरीबन 50 ग्राम बटर बच गया और 150 ग्राम हमने बटर लगा दिया। और अब इसे हम रख देंगे। 1 घंटे के बाद हमने इसे फ्रिज से निकाल लिया। अब इसको निकालेंगे, खुश्क मैदा डस्ट करेंगे, निकाल लेंगे इसे और ऊपर भी मैदा डस्ट कर देंगे। और अब इसे हम बेल लेंगे। एक बड़ी सी रोटी बना लेंगे, गोल सी, ज़्यादा पतला नहीं बेलना, मोटा बेलना है आपने। ये देखें इसकी मोटाई देखें, इसे थोड़ा सा हम और बेलेंगे। तो ये देखें इसे हमने बेल लिया, तो ये देखें इसकी मोटाई, इतनी मोटाई होनी चाहिए, देखा। अब इसको हम काट लेंगे, एक पॉइंटर ले लेंगे और इसको कट्स लगाएंगे, सेंटर से काटेंगे। और अब हम यहाँ से काटेंगे, यहाँ से, अब हम इस साइड से काटेंगे, ये वाली। और अब इसे हम फिर से इस तरह काट लेंगे, इसके दो हिस्से कर लेंगे, इसी तरह करते जाएंगे। और अब इसे हम एक को उठाएंगे, सबको साइडों पे कर देंगे उठा के। अब एक को उठाएंगे, थोड़ा सा कट लगाएंगे, कट लगा दिया। अब इसको हम गोल घुमा लेंगे इस तरह, इस तरह घुमा के बेकिंग ट्रे पे रखते जाएंगे। तो एक बेकिंग ट्रे ले लेंगे और इस पे हम रख देंगे। तो इसे रखते जाएंगे, लेकिन बेकिंग ट्रे को मैंने ग्रीस नहीं किया और आप भी ग्रीस मत करना। तो हम इसे इसी तरह बना के रखते जाएंगे। फिर से एक लेंगे, कट लगाएंगे और इसको फोल्ड करते जाएंगे और रखते जाएंगे थोड़े फासले फासले पर। इसी तरह सारे कर लेंगे। तो सारे हमने तैयार कर लिए हैं। एक हमने बेकिंग ट्रे पे रख दिया और एक हमने ट्रे पे रख दिया। इसे हम पैन में बनाएंगे और इसे हम ओवन में बनाएंगे। तो अब इस पे हम मेल्टेड बटर लगा देंगे ब्रश से।
तो सब पे बटर हमने लगा लिया। अब इसे राइज होने के लिए रख देंगे आधे घंटे के लिए इस तरह ही खुला, और ओवन को हम प्री हीट कर लेंगे 200 डिग्री पे आधे घंटे के लिए। ओवन अच्छे से प्री हीट हो जाएगा और एक हम पैन में बनाएंगे। तो जब हम इसको तैयार करेंगे तो पैन को हल्का सा गर्म कर लेंगे। तो ओवन को हम प्री हीट कर लेंगे। ओवन को प्री हीट करने का मतलब ये है खाली ओवन को गर्म करना। तो हम इसे अच्छे से गर्म करने के लिए रख देंगे। सेटिंग वैसे जैसे हम चीज़ को बेक करते हैं, तो ये कर लेंगे इसे प्री हीट। आधे घंटे होने में 10 मिनट बाकी हैं, तो उससे पहले हम अंडा ब्रश कर लेंगे। तो अंडे में मैं 1 टीस्पून पानी ऐड करूंगी, अच्छे से फेंट लूंगी और इस पे लगाती जाऊंगी। इन पे भी लगा लेंगे। तो सब पे हमने अंडा लगा लिया। अब इसे हम बेक कर लेंगे और ओवन भी हमारा प्री हीट हो चुका है। प्री हीट हो चुका है। अब इसे रख देंगे 200 डिग्री पे रख के इसे 20 मिनट के लिए बेक करेंगे। अब हम पैन वालों को भी बेक कर लेंगे। पैन को अच्छे से गर्म कर लेंगे। तो पैन अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इस पर रखते जाएंगे, इसे कवर कर देंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पे बेक करेंगे 25 मिनट के लिए। 15 मिनट के बाद हम इनकी साइड चेंज करेंगे। तो आप चम्मच से कर लें, मैं हाथ से कर रही हूँ। ये देखिए नीचे कलर आ गया। सबकी साइड चेंज कर देंगे और कवर कर देंगे। 10 मिनट के लिए कवर कर देंगे मीडियम टू लो फ्लेम पे। तो ये बेक हो चुकी हैं, इन्हें निकाल लेंगे। तो ये देखिए ज़बरदस्त से हमारे बेक हुए हैं। तो क्रोसॉन्स को हम कूलिंग रैक पे रखते जाएंगे, तो यहाँ रखते जाएंगे। तो ये क्रोसॉन्स हमारे बेक हो चुके हैं और पैन वाले का हम वेट कर रहे हैं। जैसे ही वो बेक होंगे उन्हें भी हम निकाल लेंगे। तो ये बेक हो चुके हैं। तो मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसा कलर आया। गर्म बहुत है। तो ये देखें कितना ज़बरदस्त कलर आया है। तो क्यों नहीं आप घर में बना सकते, पैन में भी बना सकते हैं, ओवन में भी बना सकते हैं। तो अब इन्हें हम निकाल लेंगे, कूलिंग रैक पर रखेंगे और जो कूलिंग रैक पे हैं उन्हें हम प्लेट में रख देंगे।
तो अब मैं आपको ये दिखाऊंगी कि ये कितने मज़े के और कितने क्रिस्पी बने हैं। तो पहले मैं आपको पैन वाला दिखाती हूँ कि कैसा बना है। तो ये पकड़े, तो ये देखिए, आवाज़ सुने, आवाज़ ये देखें, मज़े का ज़बरदस्त सा। और अब मैं आपको दिखाऊंगी ओवन वाला, ओवन वाला दिखाती हूँ। तो ये देखें कितनी लेयर्स हैं इसकी, ये देखें, और कितना ज़बरदस्त सा बना है। और अब मैं इसे खा के दिखाती हूँ। वैसे तो आप इसे चाय के साथ खाएं तो मज़ा आ रहा है, मैं वैसे ही खा रही हूँ और बाद में मैं चाय के साथ खाऊंगी। तो अगर आपको ये क्रोसन्स की रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, इसे शेयर करें, और अगर आप इसकी रेसिपी ट्राई करके इसकी पिक्चर में से शेयर करना चाहते हैं तो आप इंस्टाग्राम पे कर सकते हैं। ये रहा मेरा इंस्टाग्राम, और इस बटन पे क्लिक करके आप किचन विद आमना को चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप मेरी लाइफ के बारे में जानना चाहते हैं तो लाइफ विद आमना में जाकर उसे सब्सक्राइब करें इस बटन पर क्लिक करके, और साथ वाले बेल आइकन के बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि उससे आने वाली मेरी हर रेसिपी और हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। और मैं जा रही हूँ इसे खाने चाय के साथ। ओ अल्लाह हाफिज़।